नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनविंदर और मेरे चैनल MB Speaks पे आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत हैं आप देख रहे हैं मेरे साथ वाली स्क्रीन पे एनेस कॉलेज के प्रोफेसर है नमीन गुपता जी स्वागत करती हूं आपका मैं वेलकॉम अज सोमवार है 16 मई सोमवार यानि के भोले बाबा का दिन है आज और आज ही के दिन ग्यान भापी मस्ज़िद से बाबा मिल रहे हैं इससे आगे भी बहुत सारी चीजें आप लोगों की दिमाग में आ रही होंगी बहुत कुछ आप सोच रहे होंगे कि और वहां क्या-क्या मिलेगा तो इन सब मुद्वों पर हम बात करने जा रहे हैं एने स्कॉलेस के प्रफेसर डॉक्टर नमीं गुपता जी से तो डॉक्सब जैसे कि आपने आज पूरे दिन का घ्रतना ग्रम देखा सुना क्या है यह सब सभी दर्सकों का आर्दिक स्वागत की शो में जो मुझूद हैं जो को देख रहे हैं आप सभी लोग जो गटना क्रम है बरतमान में उससे परचित हैं चाहें वो अयुद्ध्या हो चाहें कासी हो या मथूरा हो यह ऐसे बात्तपून बिंदू हैं जिन्हें लेकर के बिंदू समाज जो जागरती आई है उससे उद्ध्यलित है उद्ध्यलित होने का कारण यह है कि उनकी सांस्कृतिक आस्था और धार्मिक आस्था पर जो कुठारागात हुआ अतीत में वो जख्म एउद्ध्या का विबात मिस्तारित होने के बाद धीरे धीरे अरे हो गये और हरो होने का कारण भी क्या था कि जो छद्म धर्म निर्फिक्षता हमें दिखाई पड़ती है जो एजंडा बनाया कुछ राजिनीतिक दलों ने भी बनाया कुछ सामप्रदाइक ताक्तों ने भी बनाया उसका प्रणाम यह निकला आज एक हिंदुत का जागरन जो है हम हिंदू समाद में देख रहे हैं जहां तक बात थी बावरी विवाद की वह कोड के माध्यम से निस्तारित हो गया और उसके बाद यह मारा जा रहा था कि एक अच्छा बातर्वन देश में बनेगा सामप्रदाइक सौहार्द शब्द का प्रियोक किया जाता है इसके लिए कि वो बनेगा कमिनल हार्मनी डेवलप होगी लेकिन धिरे धिरे जो हम देखते हैं तक्टरबाद उसने इन सब चीजों को बढ़ाने का काम किया और उसका प्रणाम ये था कि जो पुराने सूट फाइल हुए थे इन सब चीजों को लेकर के उन्हीं में से एक सूट जो है ये कासी की ग्या ग्यान बाबी मश्चित से समादिता जब हम ग्यान बाबी मश्चित की बात करते हैं तो काशी का इतिहास आज का नहीं है इसलाम सात्मी सताब्दी में आया है लेकिन यदि हम ईशा पूर्ज की बात करें सूले महा जन्पज जो है उनमें कासी कोशल अंग मगद ये सब जो है अस्तित्त में हैं और उसके अलावा इसको अगर हम और आनिक साहित्ते में चटोले तो अयुद्ध्या मतुरा माया कासी कांची अवंतिका पूरी द्वारावती चेई सब तहीं तो मोक्षदाई का हिंदू मेथ़लोजी जो है वो ऐसा मानती है कि साथ पुनिया जो है वो मोक्षद्धान करती है और कासी को अवमक्ठचित्र माना गया है अवमक्ठचे ठ्शट्र के मतलब यही है कि अगर महाँ काल्से है, यह बताते हैं आपकों. बाद में ब्रम्मा विश्णु महेश का स्पॉंसेटो, बहुत बाद में आया है. सबसे पहली जो सबएता है, यदि हम सेंधव सब एता की बात करें, इंडिस वैली शिविलाईजेशन जो सबसे पहली सब एता माली यहां पर कोई समस्या खड़ी होती है समय निर्दारण की या काल निर्दारण की तो कारबन डिटिंग के माध्यम से पुरा तत्तू जु इतिहास का करता है और भारतिय वरातत्तु सर्वेक्षन विभाग एसाई बोलते हैं जिसको उसका सारा का सारा काम ही जो है इसी विज्ञान पर आधारित है प्रातत्तु विज्ञान पर जब कोई प्राचीन चीज कोई मिलती है यतिनी भी खुदाईया हुई उनमें समय जो भी सामिकिरी मिली उत्खनन में जो भी हमें बस्वी मिलती है उनका काल निधान हो या उनकी समय की निधान की स्थिति हो अथवा उनका क्लासिफिकेशन ये सारी चीजे जो है हम इतिहास की इस शाखा में जो पुरातत्त विज्ञान है उसके अंतरत्त दो तरह के शाक्ष हमारे हैं इतिह को पुष्ट करने के लिए पहला है वे पुरातात्य को साइट साइट में भी अगर हम जाएं तो काशी में शिव की प्राचीनिता जो है जिर्वेबाद रूप से स्विकार की गई है क्यों कि सत्यम शिवम और सुंदरम यह हमारा जो है भारती संस्कृतिका जो है वो आदर्स जो सत्य है वो सिव है और जो सिव है वो कभी अकल्यानकारी नहीं है सुंदरम यह अनुचित लाव उठाते हुए समय समय पर हम अगर आठ्वी सतावजी से ने सबसे पहला अकर्मण होता है अरवों का और उसके बाद तुर्को का अकर्मण होता है जिसमें सोम पर प्रयान fast किया गया है अन्ने मैंद現在 की अभी ऑस्व किये गए हैं जिन बास्टिक लिया उन्हें अनुरों ने देगा Sorok त्यक्तिक कि कि हमारी संसürd करति पर तैOoh कि इस्लाम क का इस्लाम को इसलाम तो यह था कि काफिर जो इसलाम को मानने ज्यान बापी मस्यिद छेत्र विबादिप ज्यान बापी मस्यिद ड्लप होंगा मैं क्योंकि वहाँ पर अब जो ज्यान बापी में आज जो सावित कर दिया है कि सत्य को कितना भी कुछला जाए, सत्य निश्चित रूप से सामने आता है, और आज वो आही गया, जिस बुजू खाने की बात की जा रही है, जहां पर बुजू किया जाता था, आप समझे उसके अंदर जो है, बगवान शिव का दिंग मिला है, यह बहां से प्राप्त करने के पीछे जो है, वास्तम में जो मूलवाद दायर हुआ है, सिबिल जल सीनर डिवीजन बार्रा नसी की अदालत में, यह मूलवाद संख्या है, 693 अवलिक 2021, तिरिमती राकी सिंग, आदी बनाम उत्तरपदेश शरकार, यह बात चला था, इसी के अंतर का सारे कमीशन ब केले कमीशन निक्ट के जा चुके हैं, लेकिन जो कटरवादी थे, जो संस्कृति को कमन करना चाहा रहे थे, हिंदू संस्कृति को, उन्होंने यह सर्वे होने नहीं दिया, और उसके लिए सिर्फ कोई जिम्मेबार नहीं थे, इसके लिए को समय की सरकारें और शाशन प्र अदालत और संभिदान बारत में सबसे उपर है, सर बोपर ही है, और उसको चुनोती देना कि हम यह नहीं होने नेगे, वो नहीं होने नेगे, यह सारी चीजें जो है, एक आखिर क्या प्रति बिंबित करती हैं, क्या संदिश देना चाहते हैं आप, वो संध्यक हिंदू समा है, ऐसी अब्धारणा के साथ कार्य किया है, कभी भी किसी को सताय नहीं, कभी भी किसी की अस्मिता पर त्रहार नहीं किया, सभी धर्मों को यहां पर शक, कुशान, तहलब, जितने भी आए, उनको सब को समाहित करके, हमने उनको पहँचान दी, हिंदू समाज का अंग बना लेकिन, यह विदंबना रही समाज की, घूम फिर करके अत्याचार और गमन इसी समाज का किया गया, और इसी यही उत्पिनन की स्रंखला जो है, और अंग जीव के समय सबसे अधिक, आगे बड़ी जिसके अंतरकर जो है, इस ज्यान बापी मंदिर को भी जो है, जिसमें वि बड़ास्त करके वहां पर जो है, एक कखित, मस्जिद को खड़ा किया गया, जिब कि इसलाम कहता है, कि किसी भी ऐसी जगहे पर, जिसे जो है जबर्दस्ती लिया गया हो या इसी अन्य की जगए हो वहां पर मस्जिद में अदा की गई नमाज को जो है तुदा कुबूल नहीं करता जी जी आकिने क्या है मैं ये अक्याई आपसे और जानना चाहते हूं यह ज्यान वापी विष्व नुदिका सब्दय है जी जी ज्यां कारी जी ज्याण आइजण कई सब्भान कि और ये हैं में उप छो ये पार्ट लगाएं है वो major ग्यां के सरोवर में हम गोते लगाएं है और ग्यां का सरोवर जो है पूरी नगरी जो है काशी नगरी भगवान विश्वनात की है विश्वेशर की है वो बिलाजमान है माँ पर नंदी की प्रतिमा जो निहार रही थी विश्वेशर भगवान की तरफ वे संकेत दे रही थी इंगित कर रही थी कि यहां पर विश्वेशर भगवान परिशर है जो बाबा विश्वनात का परिशर है तो इसलिए ग्यान और वापी शब्द कहीं उर्दों में हैं यह नहीं है यह दोनों ही शब्द विश्वत देंदी के हैं अभी आज का सारा घटनकरम आपने देखा आपने सुना आपने जाना तो अब यह बताईए कि आगे हमें और क्या-क्या चीजें मिल सकती हैं वहाँ चुकि आपने पुरातत्त के हिसाब से भी इसको स्टडी किया है इस पूरे मामले को और बतोर इधियासकार भी आप इस बार करते थी अब वहाँ और क्या-क्या हो सकता है क्योंकि बहुत सारी चीजें कोट में यह कहा है कि आप मतलब हमारे पास सौपेंगे आप किसी को देंगे नहीं किसी से जानकारी आप सांधा नहीं करेंगे तो यह जो आज शिवलिंग सोंवार के दिन जो बाबा के दर्शन हु देखिए धर्म की रक्षा के लिए हमारे यहां बड़े-बड़े बलिदान हुए हैं और उनी बलिदानों की संखला में जब हम इस ग्यानवापी की बात करते हैं तो इसमें भी आज जो सिवलिंग मिला है उसे लेकर कूदने वाला भी यह कोजारी ही था इसमें औरंगे की स खून सवार था उसके सेनकों पर एक भय का मंजर था उसमें एक पुजारी जो है वो इसको लेकर जो है ग्यानवापी सरोबर में कूट जाता है जी जी आपके बात कोई जानकारी है कि उन पुजारी जी का क्या नाम होगा अभी वही मैं कहने जा रहा था अभी उस पुजारी की वी चर्चा उस पुजारी की बारे में भी छानवीन सुरू हो गई है क्योंकि जब कड़ियां जुडती है तो फिर सारी चीजें छनकार आती है जैसे जो सत्रा सो सत्तर से और अशी का दौर है उसमें जो है अगर हम देखें इस बाद में जो है सबसे बड़ा योगदान उन पांच नारी सकती का है महिलाओं का है जिनों ने किसी भी कीमत पर समझोता न करके उन्होंने कहा कि हमें तो अपने आराध्य देव के दर्शन चाहिए और हम उनके दर्शन को करके रहेंगे उनका जो अपम आज जो सेलिंग के कारवाई हुई है उसके पीछे जो है इस मुकत्मा में जो है 78 गा के अंतरगत जो सिबिल प्रोसीजर है उसमें 78 गा के अंतरगत सबसे बड़ा योगदान जो है वो हरी शंकर जहिन जी का है जो अधिबगता है इस मामले में उन्होंने 78 गा अबेदल नयायले में कब दिया जब वहां पर सर्वे की टीम पहुंची और उसे जो है ग्यान बापी में सिबिलिंग मिलने के बाद भी जब तक वो से वो छेत्र संजक्षित नहीं होता वो सील नहीं होता तो शासन अपने कबदे में नहीं देता वहां तक्षों के साथ कु कोट ने आदेश किये हैं इस पर नजर रखे हुए है कि उसमें जो है इस्थानी प्रसाशन को कोट ने इस पर आदेश दिये हैं और यहीं नहीं उसका आफजर्बेशन जो है परिविक्षन पर बीजन करेंगे डीजीपी यूपी पुलिस और मुख्य सचिप उत्तरप्दे साथ साथ में जिलाप्रशासन, कमांडेंट, सी आरेफ, सारी पुरिस, सारा इस पस तादेश एक एक को दिया गया है, कि किसी तरह का कोई महां पर छेड़ छाड़ाना हो, और किसी तरह की कोई गटना नहीं गटनी चाहिए, और ये भी बता दें, ये सर्वे का भी काम जो है, बहुत बड़ी हिम्मत का काम था, क्योंकि कटरवादियों ने इस से पहले जो सर्वे की टीम थी, उसमें अदालत से, इस पस्ट आदेश थे, अदालत के आदेश पे टीम गटित थी, लेकिन उसको अपना काम करने नहीं दिया गया, आज इस्टितियां दूसरी हैं, और मान परालिया था, कि इस बार मैं देखता हूं कि सर्वे का काम कैसे रुखता है, और अदालत के आदेश का कंप्राइंस क्यों नहीं उपा रहा है, ये उनका जो है, इसके साथ साथ, जो इसमें हमारे नया अधीश महोदे हैं, जी, रभी कुमार दिवाकर जी, उनकी बहुत संकियां दी गई, जजजज को, नया अधीशों को, और उससे काम भी प्रबाबित हुआ, लेकिन इन्हों ने जो है, जिस निर्वीक्ता के साथ, अपना निर्णे देकर इस संपूर्ण छेत्र को सील कराके, और आप कह रहें कि क्या-क्या मिल सकता है, भै तो भै, शिवकी सक सकती के आगे तो सब जो है, मैं भी जो बोलना हूँ, उसके पीछे भी जो है सिर्की सकती है, क्योंकि वो तो अनादी हैं और अनंत हैं, और हर जगह मौजूद मिलते हैं, तो इसलिए मैं भी जो बोलना हूँ, उनी की करपा से बोलना हूँ, यह सब तो मेरे नहीं है, क्यों कि हमारे जो इस्थापत्य कला इच्छल तक पूरे के पूरे देश में एक ही स्थापत्य कला का प्रियोग होता है मंदिरों के निर्मान के लिए और उस स्थापत्य कला में हिंदू कला के अंतरगत क्या-क्या चीज़ें आती हैं मुसिलिम इस्थापत्य कला में क्या-क्या चीज़ें आती हैं वो सब डिफाइन हैं कलस आमके पत्ते शंक खंटी श्री ओम नंदी तरशूल यह सब ऐसे संकेत सूचक चिन हैं जो सिर्फ और फिर्फ इंदू धर्म को ही कतिनिजित्त पेते हैं वहां पर फूल पत्तियों का प्रचलन है क्योंकि इसलामिक जो सैली है जहां तक मैंने पढ़ा है उसमें जो है जीवित प्राणियों का चित्रन नहीं होता है जब कि हमारे हां जब कि हमारे हां देखें हम कि जो बैशनब मंदिर हैं तो उसमें क्या देखते हैं कि गंगा और यमुना कलस के साथ जो है मुख्यदार पर विराजमान है और उसका गोपुरम गोपुरम बोलते है जो पूरा जो चबूतरा है जिसको गोपुरम बोला जाता है और उसपर ही जो है एक जो सेट हमारी स्टाइल है आर्किटेक्चर की मंदिर की उसके अनुरूप ही मंदिरों का निर्मान होता है इस मंदिर का निर्मान भी निश्यत उसे उसी शेली में उसी स्थापत्य कला में किया गया है इसमें कोई किसी तरह का संदेह नहीं है और आगे चलके आज डोन से भी फोटोग्राफी हुई है सारी वीडियोग्राफी हुई है और इसके अलावा कारवन डेटिंग आ जाएगी एसाई का काम यही है वो सब निकाल अब इसके लिए जो है बनाया गया है और मैं आशा करता हूं कि निश्यत रूप से पुरा तट्व ज्यान की कसोर्टी पर वो सारी चीजें खरी उतरेंगी जो इसको एक हिंदू मंदिर शिव मंदिर के रूप में प्रमानित और इस्थापित करने में सहाइप साभी अभी इस इस स्पॉर्ट पे हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष दोनों ही अपना दावा ठोक रहे हैं और हमारा देश जो है एक धरन निर्वेक्ष देश है आप क्या समझते हैं कि ये एक ये तो क्लियर ही है कि एक धार्मिक मसला है तो इसे क्या मतलब कोट पे छोड़ द क्याना चाहिए जाके मतलब जो चीजें सामने दिखाई दे रही है उस पर ही सब चीजों पर डिसकर्शन होना चाहिए यहां पर मैं आपसे कहना चाहूंगा कि भारती समाद ने विश्यतकर हिंदू समाद ने हमेशा जो है साइस्चुर्टा का परिचे दिया है जहां पर धर्म निफ्शिष्टा की बात आती है इससे पहले भी कानून बने है जी यॉस्टा कंपलाइंस नहीं हुआ क्योंकि कोकी की कट्टर वाद बार बार आ ठैक दूसरी चीज़ जिए आपने कहा कि हम धर्म निप्यक्ष है धर्म निप्यक्ष और यह दावा के बात किया आपने अगर मुझे कोई तोड़ी देर के लिए जालीदार टोपी पहना दे किसी मैं इस्तार पार्टी में या कहीं जाऊं और तोड़ी देर के लिए जैसे हमारे राज नेताओं ने मैं नाम नहीं लूँगा किसी का फूब अभी इफ्तार में खूब पहनी टोपियां तो क्या वो मुसिलिम हो गए नहीं हुए न अगर किसी मुसिलिम को किसी हिंदू आयोजन में हम थोड़े से समय के लिए जनेव डालके ये दिखाने के प्रयास करें ये हिंदू है तो क्या हिंदू हो जाएगा नहीं होगा तो दावा अलग चीज है दावे के लिए तो हमारे हैं कानून में इतनी लचर विवस्ता है कि यदि मैं आपके घर में आपकी सहमती से आज थोड़ा सा सेल्टर पाने के लिए सामान रख लूँ और उसके बाद बगएर अपनी मर्जी के मै चीज मैं ने कर नहीं सकता है मैं ऑन जी मत्यास्टर की की बात पे आती हूं कुछ ये जोगों नocyक और यह कहा की वहां रजिया की usu 된 का करें ऐसा कुछ नहीं है और जिन मस्जिदों को नाम दिया गया है वो नाम तो अब दिये गए है ज्यान वापी कि मैं चर्चा कर रहा हूँ चिस्षेत्र में है यह यह करम आज से तोड़ी चला है मैंने आपको बताया आठवी सताब्दी की चर्चा मैंने चुरू की और तब से यह इसपस्ट इनके जो ग्रंत हैं एतियासिक ग्रंत हैं वो कहती हैं कि हमारा तो इनका तो उद्देश ही धर्म का प्रचार करना और हिंदू संपत्ति को लूट करना और मूर्तियों को तोड़ना वो सब्दाता है इसमें उर्दू का है तो मैं मूर्ती भंजक हिंदी में प्रचार रहा हूं उसको जितनी भी यह मूर्तियां उनको उनको तोड़ो विद्वन सकूरो उनका तो जहां पर यह कल्चर रही हो तो आप उनसे क्या यह ने खून हर्तमें लगा रहा कि उनसे आपे अपेक्षा करते हो कि वो इतनी आसानी से चोड़ने की लिए पैयार हो जाएगी जबकि उनको जो शाक्ष मिले हैं और जो बहां की डेमोग्रॉफी है उसके हिसाब से तो स्वता मुसलिम समाज को आगे आकर यह कहना चाहिए था कि मैं हम यह समाज जो है इस इस्थान को अपनी सेहमती से और खुशी-खुशी से जब उसके प्रमाण मिल रहे हैं साहितिक और पुरातात्विक तो हम हिंदु समाज को सौप रहे हैं जो उनकी अस्ता का किंद्र है एक नया सांपरदाइक सादभाव और उसके मिसाल सामने देश के सामने लेकिन एक और मैं सवाल अब से जानना चाहती हूं इस पूरे प्रकरन में दो मुस्लिम शासकों के नाम आ रहे हैं एक है और अरंग जेब और दूसरे हैं अकबर जी चीक है अब यह जो आज बाबा के दर्शन हुए है कुछ लोगों का यह भी कहना है कि यह शायद अकबर के काल में वहाँ पे इस्थापित किया गया हो और और इंग जिन ने उसको तुड़वाया हूं आप इसके बारे में क्या कहते हैं मतलब इस्थापना जो है अकबर ने कराई हाँ जी उसने कई कई मंदिरों की जैसा कि आप इत्यासकारा बैटर जानते हैं थोड़ा से इस पर रोश्णी डालिया देखिए अकबर के द्वारा जो मात्रफुन धर्म चला गया वह था बीने लाही जे और उसमें जो है अल्ला भी रही को उखता दूसरी बात जो है इसमें जहां तक अकबर की शैहन सिलता की से श्मृता की बात आती है उसका अपना जो है निजी यूदेश निजी सुःत था निजी स्वार्त है था कि बहुत समाद रहा था कि उस समय की जो राज़ शक्तिया है इन को अगर अपने पक हिंदु समाद यह नहीं इसको नहीं बूल पाएगा यह सारी सक्तियां जो है मुगल जो है वो विदेशियों 1526 में बावर आता है तो सब को मालूम है इत्यास की जो कैलकुलेशन है उस हिसाब से मतलब आप क्या क्या मतलब समझते हों 1526 में मैंने आपको बताया कि सबसे पहले बावर का आगमन होता है उसके बाद उसके बाद किसी ने किसी प्रकार के बलफर यह दोनों काम चले हैं जो परमपरा पहले सिति जो रिबाय referrals चलिया रही थी पहले से ही यह धर्म को को ब्रश्ट करो मूर्तियों को तोड़ो इसलाम का प्रचार करो तो वही सिती बनती रही बीच बीच में जो दौर आये कुछ तो उसमें जैसे दाराशुको का नाम आता है तो दाराशुको ने जो है अरभी फार्सी के साथ साथ जो है संस्कृत को भी पढ़ा और बहुत से ज उनका translation भी किया उसने इस तरह से बहां पर तो हार्मनी हमें दिखाई पड़ती है लेकिन वो चीजे दब गई इतियास में जी उनको जो एक माइंड सेट करके और यूरो सेंट्रिक विचारदहरा से जो इतियास लिखा जा रहा था तो वो चीजे तो दबाई गई लेकिन हम कितने साल गुलाम रहे हमको किसने दबाया हम पे क्या आत्याचार हुआ इन चीजों को इतिहास में बड़ा चड़ा कर फूब पेश किया गया कि हिंदू समास तो इतना कायर है इतना धर्म भीरू है कि उसके साथ कुछ भी करते रहो वो सेंट कर लेगा यह सारी चीजे इसी क्रम में जब हम बात करें अब जिससे ताज महल का मामला आ रहा है इसमें भी जिस दिन वो जिस दिन वो कमरे खुल गए उस दिन एक और ग्यान बापी का अनावरण हो जाएगा यह बताए देरा हूं आपको में उसी दिन हो जाएगा और सारी इस्टि जो है वो सामने आ जा है कि इसका निर्मान अकवर नहीं कराया तोड़ने के फर्मान इतियासिक रूप से बिभिन इतियासकारों ने जगे जगे पर कोट किये हुए है और उनका विवरण मिलता है यह साक्षे है और जब साक्षे है कि मंदिर तोड़के मस्जित बनाई गई तो फिर तो उसमें कि शमक्ष सारे शाक्षे पेश होंगे और उसके अरुसार अधालत में ने करीए नमीन जी आपने बहुत अच्छी जानकारी दी मेरे दर्शकों को फिर मिलते हम किसी और मुद्दे पे आपके साथ फिर बात करते हैं तब तक के लिए दर्शकों से विदा लेते हूं और वि वह बाट रहा हूं कि यह द्रण होता है गुरू का आपने जो प्राप्त किया है उसको लोटाएं तो इसलिए जो भी जानकारी में था वो आपके साथ पेर किया और आपने मुझे जो है अपने प्रेटफरम पे यगे यगे दी इसके लिए मैं आपका इकवा को ना फिर्द